Hello guys welcome back to another video of study with me so guys आप लोगों की डिमांड पे जो काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे, भाई time table study time table कैसा होना चाहिए, हम कैसे पढ़ें, अगर हम नाइट स्टूडेंट हैं मॉर्निंग स्टूडेंट हैं तो आप लोगों के लिए पूरा TIME TABLE लेके आ गया हूँ, ठीक है, कि आप लोगों को एग्जैक्टली पढ़ना कैसे है, आप दिन में किस तरीके से पढ़ सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट के मैसेज आता है, भाई पढ़ा नहीं जाता, लेकिन अभी लास्ट के तीन महीने बचे हुए हैं जस्ट, और आप तीन महीने में कैसे पढ़ सकते हैं और इस तरीके से पढ़ोगे तो मैं आप लोगों को इंश्योर कर रहा हूँ तेरह घंटे की आप लोगों की, बारह से तेरह घंटे की आप लोगों की पढ़ाई आराम से हो जाएगी। तो जो जो कहना नहीं पढ़ पा रहे हैं, ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, तो बारह से तेरह घंटे की आप लोगों की पढ़ाई हो पाएगी आराम से। अब सबसे पहली बात ध्यान सुनना, मैं इसमें बात करने वाला हूँ कौन कौन से स्टूडेंट्स की। मैं बात करने वाला हूँ इसमें नाइट स्टूडेंट की पहले बात करूंगा, अगर आप नाइट स्टूडेंट हो उनकी बात करूंगा, फिर बात करूंगा मॉर्निंग स्टूडेंट की। अच्छा भाई, नाइट स्टूडेंट है, मॉर्निंग स्टूडेंट है, तो क्या हम दोनों बारह बारह तेरह घंटे कर सकते हैं? बिल्कुल आराम से बारह तेरह घंटे कर सकते हो। तो पूरा शेड्यूल बताने वाला हूँ इसी वीडियो में TIME TABLE में, तो इसलिए कह रहा हूँ चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर देना, बिकॉज ऐसे ही informative video, subject wise series, each and everything, exemption strategy सब लाता रहता हूँ आप लोगों के चैनल पे। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो, बिकॉज ऐसी बेहतरीन सी वीडियोस आती रहती हैं आप लोगों के चैनल पे। हमको ध्यान सुनना, ईच एंड एवरीथिंग पूरा आप लोगों को TIME TABLE बताने वाला हूँ, मैं कैसे पढ़ता था और आपको कैसे पढ़ना चाहिए, ईच एंड एवरीथिंग बताने वाला हूँ, ध्यान सुनना गाइस, ठीक है। अब देखो गाइस, पहली बात मैं यहाँ पर उन स्टूडेंट्स की बात करूंगा जो सिर्फ अभी ना पढ़ाई पे लगे हुए हैं। ऐसा नहीं है उनकी यार रेगुलर कॉलेज भी चल रहा है, उनका जॉब भी चल रहा है, उनका कोई पार्ट टाइम जॉब भी चल रहा है, ऐसा नहीं है। आप लोगों को लास्ट के तीन महीने में शिद्दत से पढ़ना तो उनके लिए प्लानिंग है। जो लोग सिर्फ अपना स्टडी कर रहे हैं ना, जिनके साथ कह सकते हैं कोई और चीज़ नहीं है, कोई किसी का कह सकते हैं और जगह इन्वेस्टमेंट नहीं है टाइम का, कोई रिलेशनशिप में दे रहा है तीन तीन चार चार घंटे, भाई तो उन लोगों के लिए नहीं है। जो लोग शिद्दत से मेहनत करना चाहते हैं, मैंने अपने पहले वाली वीडियो में बोला था, जो WhatsApp GROUP पे ऐड है, सिर्फ वही स्टूडेंट्स हैं जो सीरियस हैं, है ना। अदरवाइज आप इधर उधर टाइम वेस्ट करो तो उनके लिए ये वाला शेड्यूल नहीं है, ये TIME TABLE नहीं है, तो प्लीज़ मत देखना, हो सकता है आपको और हेक्टिक लगे, डिमोटिवेट हो जाए शेड्यूल देख के आप, ठीक है। ध्यान सुनना, ईच एंड एवरीथिंग, यही शेड्यूल मैंने फॉलो किया था। पहले मैं बता दूं, मैं बात करने वाला हूं पहले नाइट स्टूडेंट के बारे में, क्योंकि मैं भी नाइट स्टूडेंट था, तो आप लोगों को मैं अपने ही बता देता हूं मैं कैसे पढ़ता था और आप लोग कैसे पढ़ सकते हैं अगर आप नाइट स्टूडेंट हैं। तो पहले हम बात करने वाले नाइट स्टूडेंट की। मैं पूरा आप लोगों के बना के लेके आया हूँ। देखो, मैं सपोज कर रहा हूँ कि आप लोग ना रात को ग्यारह बजे से पढ़ने बैठ जाएंगे, ठीक है, किसी भी टाइम पे, किसी भी आप सिचुएशन में ग्यारह बजे रात को टाइम पे पढ़ने बैठ जाएंगे। और कब तक पढ़ना है आप लोगों को पढ़ना है सुबह पाँच बजे तक, ठीक है। तो ग्यारह से पाँच आप लोगों को छः घंटे का सेशन रखना है। अब देखो, इस ग्यारह से पाँच में प्रॉब्लम कहाँ आती है, रात का समय है, पहली बात तो बेनिफिट बहुत अच्छा मिलता है, क्योंकि आप लोगों को ना शोर शराबा नहीं मिलता, डिस्टर्बेंस नहीं मिलता, तो आप क्या कर सकते हो, पूरी रात में छह घंटे का सेशन में अच्छे खासे एफिशिएंसी ला सकते हो। दूसरा पॉइंट यह भाई, अगर नींद आए तो क्या करना चाहिए, और या कह सकते हैं कि हमें ना रात में प्रॉब्लम होती है, नींद आती है, ठीक है, तो इसके लिए भी ना मैं आप लोगों को अगर दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में बता दूं, मैं इसके लिए सेपरेट वीडियो लाऊंगा कि मैंने रात में कैसे एफिशिएंटली पढ़ता था मैं पूरी रात में, ठीक है, उसका बता दूंगा वीडियो। तो आप लोगों को ग्यारह से पाँच छः घंटे पढ़ना है, ठीक है। इसमें आप चाहो, अगर आपको नींद आ रही है, कुछ आ रही है, ब्रेक लेना चाहते हो, आठ दस पाँच पाँच दस मिनट का ब्रेक ले सकते हो हर दो दो घंटे के बीच में, लेकिन ऐसा मत करना एक दो दो घंटे का ब्रेक ले रहे हो, ऐसा मत करना, दस मिनट इज इनफ, ठीक है।
ग्यारह से पाँच छः घंटे सेशन हो गया। अब आप पाँच बजे सुबह सो जाओगे, ठीक है? फिर आप उठोगे ग्यारह बारह बजे करीब। सात घंटे की नींद नींद लेके चल रहा हूँ मैं आप लोगों को मॉर्निंग वाले भी नाइट वाले भी। तो आप लोगों को क्या करना है, सात घंटे की ऑन एन एवरेज नींद लेनी है। फिर आप उठोगे, कह सकते हैं ग्यारह बारह बजे आप उठोगे तो आप लोगों को फिर से उठ के फ्रेश होके एक आध घंटा नाश्ता पानी करके जो करना है, आप क्या करोगे, दोपहर में एक बजे से लेके शाम को पाँच बजे तक पढ़ोगे, चार घंटे का सेशन यहाँ लगेगा। सिटिंग आपकी कैपेसिटी है, ध्यान रखना, उस हिसाब से ब्रेक लेना, नैप भी ले सकते हो बीच में जाओ तो। तो एक से पाँच बजे तक आपको चार घंटे का फिर से सेशन रखना है। पहले हो गए ऊपर छह घंटे, अब हो गए चार घंटे, दस घंटे आपके हो चुके हैं यहाँ पे, ठीक है। आप फिर से एक घंटे का ब्रेक लोगे, पाँच से छह का, इसमें आप स्नैक्स खाना चाहो, बाहर घूम घूम के आना चाहो, दोस्तों से बात करनी है, मूवी देखनी है, आधे घंटे में कुछ भी करना आप कर सकते हो, एंटरटेनमेंट पर्पज के लिए कोई भी एपिसोड देखना देख सकते हो, इसी घंटे में आपको ये करना है, ठीक है। फिर आता है रात को, शाम को छह बजे से रात को नौ बजे तक का आपको सेशन रखना है, तीन घंटे का, ठीक है। कितने घंटे का रखना है, तीन घंटे का। इसमें कह सकते हैं कि इसमें भी आपको रिवीजन करना पड़ रहा है, तो कह सकते हैं आपको ग्यारह से पाँच छह घंटे हो गए, फिर आप दोपहर में एक से पाँच चार घंटे हो गए, और शाम में छह से नौ आपके तीन घंटे हो गए, तो ये टोटल होगा आपके तेरह घंटे। अब नौ के बाद भी ना आपके पास नौ बजे आप खाना खाओगे, फिर थोड़ा टहलोगे, तो आपको दो घंटे की दे रही है कि आप खाना वाना खाओगे, उसके बाद सो जाओगे, आराम आराम भी उसमें हो जाएगा। दो घंटे मैंने आप लोगों को उसके बाद दे दिए, तो आप ग्यारह बजे पढ़ने बैठ जाओगे फिर से, ठीक है। तो यह है आपका पूरा का पूरा शेड्यूल, इज दैट क्लियर. अब बात आती है मॉर्निंग स्टूडेंट की। देखो नाइट स्टूडेंट वालों, आप लोगों को तेरह घंटे का पूरा मैंने शेड्यूल बता दिया है इसमें। अब मॉर्निंग स्टूडेंट भी क्या तेरह घंटे कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, थर्टीन आवर आराम से कर सकते हैं। अब तेरह घंटे आप कैसे करेंगे? तो जितने भी मॉर्निंग स्टूडेंट हैं, मैं ले, ये लेके चल रहा हूँ कि आप लोग ना सुबह छह बजे से पढ़ने बैठ जाओगे आप, ठीक है। मॉर्निंग स्टूडेंट तो मॉर्निंग में आई थिंक इतना तो उठ ही जाओगे आप। तो आप लोग सात घंटे की नींद रखोगे, ग्यारह से आप लोगों को सुबह छह बजे तक पाँच बजे तक सोना है। छह बजे आप लोग उठोगे, छह बजे आपको सीटिंग लगाई देनी है। तो आप लोग छह से सुबह ग्यारह बजे तक पाँच घंटे का सेशन रखना है। अब इस पाँच घंटे में क्या है, सुबह आठ बजे नौ बजे जितने, जितने बजे आप ब्रेकफास्ट करो, नाश्ता करो, वो पंद्रह बीस मिनट का आप आराम से ब्रेक ले सकते हो। अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना जब इस टाइम पे आप ब्रेकफास्ट करते हो, आठ बजे नौ बजे दस बजे जैसे भी आप करते हो, ठीक है। तो पंद्रह मिनट का ब्रेक वहाँ पे आप रख देना। लेकिन आपको छह से ग्यारह घंटा कह सकते हैं, पाँच घंटे की आपको सिटिंग कैपेसिटी लगानी है। और आप सुबह सुबह उठोगे तो ऐसे सब्जेक्ट लेना जो आपको ईजिली याद हो जाए, आपको कंफ्यूज नहीं करें, ठीक है। ऐसे सब्जेक्ट मत लेना जो आप सुबह उठ के मूड खराब हो जाए आपका सब्जेक्ट देख के, ऐसी चीजें मत करना, ठीक है। तो पाँच घंटे का सेशन आप लगा दोगे, फिर आप दो घंटे का ब्रेक लोगे ग्यारह से एक, इसमें आपको अपना लंच भी करना है और आपको यहाँ पे थोड़ा सा आराम भी करना है, ठीक है। दो घंटे का ब्रेक हो गया, फिर से आपको एक बजे से लेके दोपहर शाम को पाँच बजे तक फिर से एक सेशन लगाना चार घंटे का। इसमें आपको फिर से स्टडीज करनी है। मैंने फिर से बोला पाँच दस मिनट का ब्रेक आप ले सकते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। ऐसे नहीं आप अगर आपको परेशान हो रहे हैं, टॉपिक समझ में नहीं आ रहा, आप उठ के नहीं जा रहे हैं, आप थक गए बैठे बैठे, दस पाँच मिनट का ब्रेक ले सकते हैं, ज़्यादा ब्रेक मत लेना, ठीक है। फिर बात आती है यार, एक से पाँच बजे तक हमने सेशन सेशन ले लिया, तो सुबह छः से ग्यारह पाँच घंटे का सेशन, दोपहर एक से पाँच चार घंटे का सेशन, दस घंटे आप लोगों को शाम में हो चुके हैं। फिर आप ब्रेक लोगे एक घंटे का, पाँच से छः का आप ब्रेक लोगे, ठीक है। शाम में स्नैक्स खाना, टी ब्रेक जैसे भी आप लेना चाहो कर सकते हो। फिर आपको रात में फिर से तीन घंटे का सेशन रखना है, छः बजे से लेके रात को नौ बजे तक, ठीक है। तो आपको ये तीन घंटे का सेशन रखना है। नौ बजे आप डिनर करोगे, ब्रेक लोगे, फिर दस से ग्यारह फिर से आप पढ़ाई करोगे, रिविजन करोगे। तो देखो आपका सुबह छः बजे से लेकर रात को ग्यारह बजे तक पाँच घंटे का सेशन, लिख लेना सारी चीजें, कभी भूल जाओ आप, ठीक है। तो सुबह पाँच बजे से लेके सुबह छह बजे से लेके रात दोपहर को ग्यारह बजे तक आपका कितना हो गया, पाँच घंटे का सेशन, एक से पाँच चार घंटे का सेशन, पाँच और चार नौ घंटे हो गए, फिर आपका छह से नौ तीन घंटे का सेशन बारह हो गए, और लास्ट में दस से ग्यारह घंटे का सेशन है, तो आपका भी तेरह घंटे ऐसे हो रहा है, ठीक है। सो गाइस फिर से कह रहा हूँ मैं, नाइट स्टूडेंट हो तो नाइट स्टूडेंट वाले अपना TIME TABLE लिख लो कैसे कैसे कर सकते हैं, और मॉर्निंग स्टूडेंट वाले अपना TIME TABLE लिख लो, ये ठीक है जो मैंने बताया। अब ये TIME TABLE देखो, ये उनके लिए जिनका कोई TIME TABLE बना हुआ नहीं है, जिसको, जिसको दिक्कत आ रही है। कोई कई स्टूडेंट के मैसेज आ रहे थे भाई TIME TABLE फॉलो नहीं हो पा रहा है, कोई TIME TABLE दे दो अपने हिसाब से जो हम फॉलो कर लें। तो ये TIME TABLE उन स्टूडेंट्स के लिए है जो June 24 में एग्जाम दे रहे हैं और अपने शिद्दत से एग्जाम फोड़ना चाहते हैं, लेकिन किसी भी कह सकते हैं डिस्ट्रैक्शन की वजह से या किसी लैक ऑफ TIME TABLE की वजह से नहीं हो पा रहा। लेकिन मैंने आप लोगों को पूरा TIME TABLE बता दिया जैसे मैं फॉलो करता था, आप लोग भी आराम से बारह तेरह घंटे इसमें आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है। रिविजन्स भी आपके इसमें हो जाएंगे, लेक्चर भी आप इसमें देख लोगे, सब चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हैं, ठीक है। अब बात आती है, देखो आप लोग इसे लिख लेना पहली बात तो पेन पेपर से, वरना भूल जाओगे आप, और उसकी लिख के अपनी दीवार पर चिपका लेना, हाँ भाई बारह से तेरह घंटे तो आपको देना ही है। अब सपोज आप किसी दिन तेरह घंटे नहीं दे पा रहे, बारह घंटे दे पा रहे हो, तो बारह घंटे भी मोर देन इनफ है, ठीक है। अभी आप करोगे तो काफी आप लोगों को हेल्प होगी, अभी से बारह घंटे करोगे आप तो बाकी जाके आते हैं ना एग्जाम में आपके बारह पंद्रह घंटे भी हो सकते हैं जब ऐसी एग्जाम नजदीक आएंगे, ठीक है। तो आपको और भी कोई दिक्कत परेशानी आई तो बता देना, आपका भाई है यहाँ पे। बाकी मैंने पूरा अपना TIME TABLE बता दिया जैसे मैं पढ़ता था, क्योंकि मैं नाइट स्टूडेंट हूँ तो इसलिए मैं नाइट में पढ़ता था। लेकिन आप एनालाइज करना सबसे बड़े, आप नाइट स्टूडेंट हो मॉर्निंग स्टूडेंट हो, उसके बाद आपको फॉलो करना आप कौन सा TIME TABLE फॉलो करना चाह रहे हो। उसके बाद भी आप एग्जाम या प्रोफेशनल में जो भी आपको दिक्कत परेशानी आती है ना किसी भी सब्जेक्ट में किसी भी टॉपिक में, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, थोड़ा सा टाइम लगेगा एंड मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा पूरी डिटेल वीडियो, ठीक है। सो गाइस ऐसी वीडियोस आती रहेंगी, इसलिए कह रहा हूँ चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर दो, दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, वरना स्टडीज आएंगी आप मिस कर दोगे। लाइक नहीं किया होगा आपने बेल आइकन ऑन कर देना, ठीक है अपना, और सब्सक्राइब कर दो चैनल को, लाइक कर दो वीडियो को। जैसे आप लाइक करोगे ना यूट्यूब आपको और रिकमेंडेशन देगा मेरी वीडियोस की, जहां आपको कह सकते हो बेनिफिट मिलेगा मेरी वीडियोस से, ठीक है। तो जो वीडियोस आप ढूंढना चाह रहे हो, हो सकता है आपके सामने वो आ जाए वीडियोस, ठीक है। सो गाइज इसलिए कह रहा हूँ सब्सक्राइब कर दो चैनल को। So guys if you like the video hit the like button, subscribe the channel and last you know very well guys, share as much as you can. मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, मस्त तरीके से पढ़ता रहो, गजब तरीके से पढ़ता रहो। All the best for the examination guys, tata bye, see you later, all the best for the examination, मस्त तरीके से पढ़ता रहो, tata bye, see you later.